हाय एवरीवन, आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ sabudana की खीर की रेसिपी। वैसे तो ये बहुत ही कॉमन रेसिपी है, लेकिन बहुत से लोगों की जो खीर होती है वो बनाते समय फट जाती है या उतनी अच्छी नहीं बनती है। तो आज मैं जो ट्रिक आपको बताने वाली हूँ, इस तरह से आप बनाएँगे तो sabudana की खीर बिल्कुल भी नहीं फटेगी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई ली है। कढ़ाई में हम डालेंगे एक चम्मच देसी घी। तो अभी आपको ज़्यादा घी नहीं डालना है, थोड़ा सा ही घी डालना है। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं आधा कप साबूदाना। तो ये छोटा वाला मोती साबूदाना है, सबसे छोटा वाला, इसी से खीर बनाई जाती है, क्योंकि जो मीडियम साइज़ वाला साबूदाना होता है उसमें अरारोट मिला रहता है जो कि घुल जाता है और खीर अच्छी नहीं बनती है, लेई जैसी हो जाती है। तो छोटे साइज़ का साबूदाना लें। अब इसको आपको बिल्कुल लो फ्लेम पर, यानी कि लो टू मीडियम, थोड़ा सा लो से ज़्यादा रख सकते हैं आप, आपको इसको रोस्ट करना है, यानी कि हल्का सा भूनना है। तो इसको आपको ज़्यादा नहीं भूनना है, करीब आपको दो मिनट ही भूनना है। तो इसको हम भून लेते हैं दो से तीन मिनट तक, थोड़ा सा हम इसको रोस्ट कर लेंगे। तो इससे क्या होगा कि खीर में एक अच्छा टेस्ट आता है और जो साबूदाना फट जाता है ना खीर में डालते ही, तो वो चीज़ नहीं होती है। बिल्कुल फ्रेश एक एक दाने दाने जैसा साबूदाना रहता है और खीर ख़राब नहीं होती है। तो इसको हम करीब दो तीन मिनट तक रोस्ट कर लेते हैं। तो साबूदाना जो है हल्के से रोस्ट हो चुके हैं, हमें ज़्यादा रोस्ट नहीं करना था। अब हम गैस को कर देंगे बंद। तो यहाँ मैंने एक पैन में दूध गर्म होने के लिए रख दिया था। तो जैसे ही दूध में उबाल आना शुरू हो जाए, तो ये पहले से ही उबला हुआ दूध है, तो ये देखिए उबाल आना शुरू हो चुकी है। तो जैसे ही उबाल आ जाती है तो आप इसमें भुने हुए साबूदाना को डाल दें और इनको अच्छे से दूध में मिक्स करते हुए चलाएं। तो आपको आधा मिनट ही चलाना है ताकि ये नीचे लगे ना और अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद आप गैस को बिल्कुल लो कर दीजिए, धीमा करना है आपको, और धीमी आंच पर करीब आपको दो तीन मिनट तक इसको पकने देना है। तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है साबूदाना की खीर बनने में। तो दो तीन मिनट बाद इसको हम एक बार और चला लेंगे। तो ये देखिए हमने इसको एक बार और चला लेते हैं ताकि साबूदाना तली में चिपक ना जाए। तो अब इसको हम एक दो मिनट तक और पका लेते हैं। तो जैसे ही आपको लगने लगे कि साबूदाना जो है नरम हो चुका है, आप चाहे तो हाथ से मसल कर भी देख सकते हैं, लेकिन आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा। तो आखिरी स्टेज पर आपको डालना है चीनी। चीनी आपको स्टार्टिंग में नहीं डालनी है, बाद में डालनी है। तो आप स्वाद अनुसार चीनी डाल सकते हैं, कितना मीठा पसंद कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पर आ, एक कप चीनी डाल रही हूँ। एक कप से मैंने थोड़ा कम ही ली है चीनी। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो चीनी के तुरंत बाद आपको आधा मिनट तक इसको चलाना है, यानी कि चीनी डालने के बाद ऐसे ही नहीं छोड़ना है, वरना साबूदाना फटने का डर रहता है। तो थोड़ी देर में आप देख सकते हैं कि खीर काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है और जो साबूदाना है बहुत अच्छे से पक गया है। ये देखिए अब बिल्कुल फाइनली साबूदाना पक चुका है।
और खीर बनकर के तैयार हो चुकी है। तो अब हम बिल्कुल आखिरी में डालेंगे यहाँ पर, हमने यहाँ पर दो इलायची ली थी जिनको हमने बारीक कूट लिया था। तो यहाँ पर इलायची का हम पाउडर डाल रहे हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो ना डालें। यहाँ पर मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ, पिस्ता और बादाम, और साथ में ही मैं डाल रही हूँ चिरौंजी। चिरौंजी बहुत अच्छी लगती है साबूदाना के खीर में। और अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और गैस को अब हम कर देंगे बंद। बस अब गैस को बंद कर देना है और अब हम खीर को अलग एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि ये खीर थोड़ी ही देर रखी रहने पर गाढ़ी हो जाती है, इसलिए आप चाहे तो और भी इसमें दूध डाल करके अभी पतला कर सकते हैं। तो चलिए मैं खीर को निकाल लेती हूँ एक बाउल में। अब हम इसमें ऊपर से डालेंगे कटे हुए ड्राई फ्रूट्स ताकि ये दिखने में और भी खूबसूरत लगे। तो आप अपने मन मुताबिक ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। आप किशमिश भी डाल सकते हैं। अब ऊपर से हम ऊपर डाल रहे हैं कुछ धागे केसर के। तो आप चाहे तो खीर बनाते समय दूध में डाल सकते थे, लेकिन मैं ऊपर से डेकोरेट करने के लिए केसर डाल रही हूँ। तो ये देखिए हमारी sabudana की खीर बनकर के तैयार हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी खीर बनी है, एक एक दाना दिख रहा है और बिल्कुल भी खीर नहीं फटी है। तो आप इस तरह से अगर खीर बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो वीडियो को करिएगा लाइक, शेयर, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।